ये class 12th computer science जिसमें मैं आपको 48 नंबर क्वेश्चन से आगे मैं करवाऊंगा इस वीडियो पर, ठीक है। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपको 47 नंबर तक क्वेश्चन करवा दिए हैं, जिसमें मैंने आपको सेपरेट वीडियो बताया था, जिसमें कुछ कुछ करके mcq टाइप के क्वेश्चन करवाए हैं। अभी मैं इस वीडियो पर आपको 48 नंबर क्वेश्चन से आगे मैं करवाऊंगा, जो कि mcq टाइप क्वेश्चन है, जिसमें चार ऑप्शन रहते हैं और एक आपका करेक्ट होता है। तो चलिए हम लोग इसी प्रकार से यहाँ पर 48 नंबर क्वेश्चन से हम लोग शुरू करते हैं। उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आपको यहाँ पर अभी, अभी आपको क्या मिल रहा है, computer science के mcq टाइप क्वेश्चंस मिल रहे हैं, ठीक है। और तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इसे दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना ताकि वे भी इस चैनल से जुड़ सके और फ़ायदा उठा सके। ये class 12th computer science, अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर 48 से शुरू कर रहे हैं। देखिए 48 नंबर क्वेश्चन क्या है कि the minimum value that an integer constant can have is, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन आपको बताना है कि इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा। मिनिमम, मिनिमम वैल्यू पूछा गया है, ठीक है, इंटीजर कांस्टेंट के लिए, तो आपको बताना है इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा। ऑप्शन ए हमारा क्या है बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ, ऑप्शन बी क्या है बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ, ऑप्शन सी क्या है हमारा माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ और ऑप्शन डी क्या है माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ। चलिए आप लोग पहले बताइए, उसके बाद तो मैं समझाऊंगा ही, ठीक है। तो सबसे पहले आपको कोशिश करना है कि इसका राइट ऑप्शन कौन सा है वो आप लोग कमेंट में जल्दी से हमें जवाब दे देंगे, ठीक है। उसके बाद मैं आपको समझा दूंगा, तो कोई भी दिक्कत नहीं होगा। चलिए आप लोग जल्दी से इसका जवाब दीजिए। तो चलिए आपको मैं बता दूं इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो है वे सी एकदम करेक्ट है, यानी कि 48 का हमारा ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है, ठीक है। ऑप्शन सी क्या है माइनस बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ। चलिए आपको मैं बता दूं यहाँ पर जो 16 बिट कंप्यूटर के मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है, 16 बिट कंप्यूटर में, ठीक है ना। तो 16 बिट कंप्यूटर में क्या होता है, जो मिनिमम वैल्यू जो है वे हमारा होता है माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से लेकर के बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक होता है। ये हमारा मैक्सिमम वैल्यू हो गया, ये हमारा मिनिमम वैल्यू हो गया, ठीक है। ये क्या हुआ हमारा मिनिमम वैल्यू और ये हमारा क्या हुआ मैक्सिमम वैल्यू हो गया, ठीक है। तो इसी प्रकार से यहाँ पर देखिए जो मिनिमम वैल्यू जो है कितना है हमारा माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ और मैक्सिमम वैल्यू कितना है बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ। इतना आप लोग याद रखिएगा इंटीजर कांस्टेंट के लिए, ठीक है। तो 16 बिट कंप्यूटर में तो इस प्रकार से आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है। तो मिनिमम वैल्यू कितना हो गया इसका माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ और यदि मैं बात करूँ मैक्सिमम वैल्यू का तो मैक्सिमम वैल्यू कितना हो जाएगा बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर 48 हमारा बन गया, ठीक। अब मैं आपको आगे क्वेश्चन ले चलता हूं, जिसमें मैं क्वेश्चन नंबर 49 को आपको मैं दिखाता हूं। चलिए चलिए हमारा ये वाला क्या क्वेश्चन 49 है, ठीक है। देखिए 49 क्वेश्चन क्या कहता है कि which of the following is the address operator. चलिए ये वाला भी प्रश्न यहाँ पर इजी है, आपको बताना है कि इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, option A, option B, option C, option D. तो आपको इसमें से राइट ऑप्शन बताना है कि इसमें से कौन सा हमारा एड्रेस ऑपरेटर है, ठीक है। प्रश्न एकदम इजी है, आप लोगों को बताना, इंपॉर्टेंट लेकिन बहुत है, ठीक है। एग्जाम में इसको पूछा गया है और इसका प्रोबेबिलिटी बहुत है, चांस बहुत ज़्यादा है कि आपके एग्जाम में आएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर स्टेट बोर्ड और जितने सीबीएसई बोर्ड, तो यानी कि सभी बोर्ड के लिए ये मैं वीडियो बना रहा हूँ computer science का, ठीक है। सभी बोर्ड के लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट है mcq टाइप क्वेश्चंस, जो कि हर एक बार ऐसी इसी प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो आपको बताना है इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, which of the following is the address operator. इसमें से एड्रेस ऑपरेटर कौन सा है वे आपको बताना है, ठीक है। Option A, option B, option C, option D. चलिए जल्दी से आप लोग बताइए इसका राइट ऑप्शन कौन सा सही है। तो चलिए आपको हम बता दूं इसका राइट ऑप्शन जो होगा वे क्या होगा। राइट ऑप्शन इसका हमारा एड्रेस ऑपरेटर पूछा गया है, तो इसका राइट ऑप्शन हमारा होगा option D, option D is correct, ठीक है। तो एड्रेस ऑपरेटर यही वाला हमारा क्या है, एड्रेस ऑपरेटर है। आप लोग अब याद रखेंगे which of the following is the address operator, तो ये हमारा क्या है, एक एड्रेस ऑपरेटर है, ठीक है। तो एग्जाम में यदि पूछा, पूछे कि आपको कौन सा एड्रेस ऑपरेटर है, तो इस प्रकार से ये वाला आपको याद रखना है कि ये वाला हमारे क्या एड्रेस ऑपरेटर, या फिर सिर्फ यहाँ पर पूछ दे ये वाला सिर्फ दे दे और आपको नाम लिख दे इधर, ठीक है, तो वहां पर भी ये क्या हो जाएगा एड्रेस ऑपरेटर। मतलब कि क्वेश्चन को किसी भी दो प्रकार तीन प्रकार से एक ही क्वेश्चन को पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक। ऐसे प्रश्न ये वाला इजी था कि which of the following is the address operator, तो एड्रेस ऑपरेटर हमारा ऑप्शन डी इज करेक्ट, 49 का ऑप्शन डी करेक्ट है, ठीक है। चलिए अब हम लोग 50 क्वेश्चन में आते हैं। ये हमारा देखिए 50 नंबर क्वेश्चन है। 50 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि which of the following is an, ठीक है, which of the following is an abstract data type. Abstract data type को बताना है आपको कौन सा है, ठीक है। तो चलिए ये वाला 50 नंबर क्वेश्चन है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बताना है इसमें से कि एब्स्ट्रैक्ट डाटा टाइप कौन सा है, ठीक है। इसमें से यहाँ पर दिया गया ऑप्शन हमारा चार गो है, जिसमें से एक हमारा करेक्ट है, ठीक है। ऑप्शन ए हमारे क्या है इंट, ऑप्शन बी क्या है स्ट्रिंग, ऑप्शन सी क्या है डबल और ऑप्शन डी क्लास। तो इसमें से एक हमारा राइट ऑप्शन है जिस जो कि आपको बताना है कि इसका राइट ऑप्शन कौन सा सही है हमारा, ठीक है। तो सबसे पहले अभी हम लोग टाइमर स्टार्ट करेंगे, उसके बाद आपको कमेंट में बता देना है कि इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा। जैसे जैसे यहाँ पर देखिए 50 का जैसे ए सही है, ठीक है, तो आपको बस 50 लिख देना है और ए लिख देना है, ठीक है, ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है, ठीक है ना। जैसे कि 50 का बी सही है तो 50 लिख देना है और बी लिख देना है, 50 का सी सही है तो 50 सी लिख देना है, 50 का यदि डी सही लग रहा है आपको तो 50 डी कर देना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको बताना है कि इसका राइट ऑप्शन कौन सा हमारा सही है। चलिए आप लोग बताइए इसका राइट ऑप्शन कौन सा सही है, 50 का कौन सा सही है, जल्दी से आपको बताना है।
तो चलिए आपको हम बता दूं 50 का जो है, 50 का हमारा डी एकदम करेक्ट होगा, ठीक है। 50 का क्या है, डी करेक्ट, यानी कि एब्स्ट्रैक्ट डाटा टाइप हमारा क्या होगा, क्लास होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर मैं और थोड़ा सा यहाँ पर जानकारी आपको दे दूं कि इंट जो है, इंट और डबल जो है, ये हमारे क्या फंडामेंटली डाटा टाइप है, ठीक है। जैसे कि एग्जाम में आपको ये भी पूछ दे, यहाँ पर मैंने और ऑप्शन यहाँ पर यदि मैं चाहता तो यहाँ पर क्वेश्चन बना सकता था, ठीक है, लेकिन आपको मैं यहीं पर समझा देता हूँ कि यह हमारा क्या है, फंडामेंटली, फंडामेंटली डाटा टाइप है। एग्जाम में पूछ सकता है फंडामेंटल डाटा टाइप का, तो ये वाला हमारा क्या हो जाएगा, डबल, ठीक है। डबल और इंट हमारे क्या फंडामेंटल डाटा टाइप है, और जो क्लास जो है वे हमारा एब्स्ट्रैक्ट डाटा टाइप है, ठीक है। इतना आपको जानकारी यहाँ पर इंपॉर्टेंट लगा था मुझे, तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो एग्जाम में ये पूछा भी गया है कि which of the following is an abstract data type, तो एब्स्ट्रैक्ट डाटा टाइप हमारे क्या होगा, क्लास, ठीक है। ये क्या है, एब्स्ट्रैक्ट डाटा टाइप है हमारा, ठीक है। तो इस प्रकार से 50 नंबर क्वेश्चन हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 51 की ओर आते हैं। तो देखिए ये हमारा क्वेश्चन जो है 51 है, ये वाला भी क्वेश्चन यहाँ पर इजी है लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। आपको बताना है कि इसका राइट ऑप्शन कौन सा सही है, फिफ्टी, 51, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 51। देखिए क्वेश्चन नंबर 51 क्या कहा गया कि स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर इज। चलिए आप लोग बताइए कि 51 का हमारा कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक है। स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर कौन सा है आपको बताना है, इसमें से कौन सा सही है। चलिए टाइम स्टार्ट नाउ। तो चलिए आपको हम बता दूं कि इसका जो राइट ऑप्शन जो है वह हमारा बी करेक्ट है, ठीक है। स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर क्या है, ये वाला बी हमारा करेक्ट है, ठीक है। तो इस प्रकार से 51 क्वेश्चन हो गया हमारा। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 52 की ओर आते हैं। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 52, जिसमें पूछा गया है हमारा असाइनमेंट ऑपरेटर कौन सा है, ठीक है। Option A, option B, option C, option D, कौन सा करेक्ट है, ठीक है, असाइनमेंट ऑपरेटर। तो चलिए आप लोग जल्दी से बताइए इसका कौन सा हमारा करेक्ट है। तो चलिए आपको हम बता दूं कि असाइनमेंट ऑपरेटर जो है वे हमारा इसका जो राइट ऑप्शन जो होगा वे होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या करेक्ट है, जो कि क्या है असाइनमेंट ऑपरेटर इसी को कहते हैं हम लोग, ठीक है। ये कंप्यूटर के लैंग्वेज में असाइनमेंट ऑपरेटर कहते हैं, ठीक है। प्रश्न इजी है, इसे हम लोग क्या कहते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर, यानी कि 52 क्वेश्चंस का हमारा ऑप्शन ए इज करेक्ट हो गया। 52 क्वेश्चन हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 53 की ओर आते हैं, ठीक है। ये हमारा देखिए क्वेश्चन नंबर 53 है, ठीक है, 53 आपको पहले बता देना, उसके बाद यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ, ठीक है। देखिए 53 क्वेश्चन क्या है, a set of arithmetic operator is, आपको बताना है कि इसका अर्थमेटिक ऑपरेटर कौन सा है, ठीक है। अर्थमेटिक ऑपरेटर कौन सा है आपको जल्दी से बताना है कि 53 जो क्वेश्चन जो है वे 53 का हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, option A, option B, option C, option D, कौन सा सही है आपको जल्दी से बताना है। A set of arithmetic operator, question easy है, आपको बताना है कि इसमें अर्थमेटिक ऑपरेटर कौन सा है, ठीक है। तो चलिए टाइम स्टार्ट नाउ।
तो चलिए आपको हम बता दूं कि 53 जो क्वेश्चन जो है उसका हमारा राइट ऑप्शन कौन सा होगा, अर्थमेटिक ऑपरेटर ना। तो अर्थमेटिक ऑपरेटर जब भी कहे तो आप लोग याद रख लीजिए इसका यहाँ पर ये वाला हमारा क्या अर्थमेटिक ऑपरेटर है, ये क्या हमारा अर्थमेटिक ऑपरेटर, ठीक है। तो इस प्रकार से मतलब ये हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, यानी कि 53 का हमारा ऑप्शन ए इज करेक्ट, ठीक है, आपको याद रहेगा। चलिए ये दोनों के बारे में भी मैंने यहाँ पर जिक्र किए हैं, नीचे में क्वेश्चन बनाए हैं, ठीक है। तो चलिए आपको मैं नीचे यहाँ पर बताऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अर्थमेटिक ऑपरेटर आप, आप लोग समझ गए ना, एग्जाम आ सकता है अर्थमेटिक ऑपरेटर कौन सा है, तो ये हमारा क्या है, एक अर्थमेटिक ऑपरेटर है, याद रखेंगे। A set of arithmetic operator is, तो यहाँ पर इसका ए ऑप्शन करेक्ट है जो कि ये वाला, ठीक है। तो 53 का हमारा ऑप्शन ए इज करेक्ट, ठीक है। अब हम आते हैं 54 नंबर क्वेश्चन में। देखिए ये हमारा क्वेश्चन नंबर 54 है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 54 आपको बताना है इसका राइट ऑप्शन कौन सा है, ठीक है। 54 क्या कहा गया, a sort, a set of logic, a set of logical operator is. चलिए लॉजिकल को मैंने दो बार लिख दिया, एक लॉजिकल को हम लोग काट देते हैं इधर, ठीक है। आपको बताना है a set of logical operators is, आपको यहाँ पर बताना है कि लॉजिकल ऑपरेटर्स कौन सा है। आपको बताना है कि 54 का कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट है, option A, option B, option C, option D. चलिए जल्दी से आप लोग बताइए कि लॉजिकल ऑपरेटर पूछा गया है, ठीक है। लॉजिकल ऑपरेटर प्रश्न इजी है, आपको बताना है कि इसमें से लॉजिकल ऑपरेटर कौन सा है, ठीक है। क्वेश्चन बहुत ज्यादा इजी है, आप लोग जल्दी से बताइए 54 का कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट है, चलिए जल्दी से बताइए। तो चलिए आपको हम बता दूं 54 नंबर क्वेश्चन जो है उसका हमारा राइट ऑप्शन जो होगा वे होगा सी, ठीक है, सी इज करेक्ट। सी ये हमारा क्या है, एक लॉजिकल ऑपरेटर है, ठीक है, ये हमारा क्या है, एक लॉजिकल ऑपरेटर है, याद रहेगा ना आपको। चलिए सबसे पहले आपको मैं यहाँ पर समझा दूं कि 54 क्वेश्चन का हमारा सी करेक्ट है, लेकिन सबसे पहले इनके, इनके और इनके बारे में बता देता हूं आपको, यदि एग्जाम में आ जाए कि ये वाला बताना कि कौन सा है क्या है, ठीक है। चलिए आपको बता दूं ये जो रहे हमारा, ठीक है, ये, ये हमारा क्या है, नीचे करके लिख देते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या है, आप लोग यदि याद नहीं रह रहा है अभी तो आप लोग कॉपी में लिख लीजिए, नहीं तो कभी यदि भूल जाएंगे तो आप लोग कॉपी देखेंगे अपना तो याद रहेगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, हमारा लॉजिकल एंड ऑपरेटर है। क्या है हमारा, मतलब सीधा तौर पे कहें तो ये हमारा एंड ऑपरेटर, ठीक है, ये हमारा क्या है, एंड ऑपरेटर। और ये जो है हमारा ये, ठीक है, तो ये यहाँ पर देखिए ये हमारा क्या है, तो ये हमारा लॉजिकल और ऑपरेटर है, मतलब सीधा सिंपल कहें हम लोग तो और ऑपरेटर है ये वाला, ठीक है। और ये जो हमारा एक बच गया इधर, तो ये हमारा क्या है, ठीक है, ऐसे, ठीक है ना, ये हमारा क्या है, तो ये हमारा जो है वे नॉट ऑपरेटर है। क्या है, नॉट ऑपरेटर है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है। ये हमारा क्या है, ये वाला एंड ऑपरेटर, ये क्या है और ऑपरेटर, और ये क्या है नॉट ऑपरेटर। मतलब लॉजिकल ऑपरेटर कौन सा हुआ, यही वाला ना हुआ, ठीक है। और इनके बारे में तो हमको पता है ये वाला क्या है, अर्थमेटिक ऑपरेटर है, ठीक। तो प्रश्न इजी है, बस आपको बताना है इसमें से, ठीक है।
इनके बारे में आप लोग तो जानते हैं, इनके बारे में मैंने आपको पहले वीडियो में भी बता चुके हैं, ठीक है। चलिए देखिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 55 की ओर आते हैं, ठीक है। ये हमारे देखिए क्वेश्चन नंबर 55 है, जो कि इसमें से आपको बताना है कि कौन सा इसका करेक्ट है, ठीक है, ऑप्शन कौन सा करेक्ट है। 55 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, a set of relational operator is. आपको बताना है कि इसमें से रिलेशनल ऑपरेटर कौन सा है। प्रश्न इजी है, देखिए ये वाला तो मैंने आपको बता दिया था कि यहाँ पर ये क्या है, अर्थमेटिक ऑपरेटर है। इनके बारे में मैंने बता दिया ये हमारा क्या लॉजिकल ऑपरेटर है, ठीक है। तो आपको बताना है कि रिलेशनल ऑपरेटर कौन सा है। प्रश्न तो इजी हो ही गया है, मैंने आपको बहुत ही बेहतरीन मैंने आपको समझा दिए हैं। तो चलिए जल्दी से आप लोग बताइए कि 55 का कौन सा करेक्ट है। तो चलिए आपको हम बता दूं 55 नंबर क्वेश्चन जो है वे हमारा इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, राइट ऑप्शन होगा हमारा बी। बी क्या है, एकदम ऑप्शन करेक्ट है, यानी कि 55 का ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट है। चलिए ठीक है, चलिए सबसे पहले आपको मैं समझा दूं कि इन सभी चीजों का मतलब आखिर क्या होता है, ठीक है। यदि यहाँ पर डबल इक्वल टू रहे तो इसका मतलब क्या होता है, इक्वल, इसका मतलब क्या होता है, इक्वल, ठीक है। डबल असाइनमेंट ऑपरेटर आपको मैंने बताया, ये हमारे क्या था, एड्रेस था ना, एड्रेस ऑपरेटर था, डबल एड्रेस ऑपरेटर, तो ये क्या है, एंड ऑपरेटर, ठीक है। तो आपको मैंने सभी कुछ मैंने गहराई से बता रहा हूँ अभी, ठीक है, और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में किसी भी प्रकार से पूछ सकता है, इसीलिए मैंने आपको सभी कुछ बता दे रहे हैं। नहीं तो ऐसे यदि मैं mcq टाइप का क्वेश्चन बनाऊँ ना तो बहुत सारा क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ कि एक ही गो में मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको मैं बता दूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा, एग्जाम में इन्हीं सभी में से आएगा, ठीक है, इतना भरोसा है, ठीक है ना। देखिए प्रोबेबिलिटी इतना ज़्यादा है कि इन्हीं सब में से आएगा। देखिए ये हमारा क्या है, रिलेशनल ऑपरेटर, ठीक है ना, रिलेशनल ऑपरेटर, रिलेशनल ऑपरेटर ये वाला हमारा है, क्योंकि इसमें हम लोग रिलेशन दर्शाते हैं, ठीक है, रिलेशन जैसे कि ये क्या है, इक्वल का रिलेशन है, ठीक है, ये क्या है, नॉट इक्वल का, ठीक है, ऐसे यदि रहे और फिर उसके बाद असाइनमेंट ऑपरेटर रहे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक नॉट इक्वल टू का दर्शा रहा है, ठीक है। और ये वाला, ठीक है ना, ये वाला, ये वाला क्या है, देखिए इधर, ठीक है ना, इधर जो इधर जो मुख करके रखे, यानी कि बाएं हाथ की ओर ना, तो ये हमारे क्या जाएगा, लेस देन कहते हैं इसको, ठीक है, इसको क्या कहते हैं हम लोग, लेस देन कहते हैं। और जब ये दाएं हाथ की ओर मुख रहे, ये हमारा मुख है इसका, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, ग्रेटर, ग्रेटर देन कहते हैं, ठीक है। और ये वाला यदि हमारा रहे, दाएं हाथ की ओर रहे, फिर असाइनमेंट ऑपरेटर रहे, तो इसको ग्रेटर देन और इक्वल कहते हैं, मतलब ये ग्रेटर देन भी है और बराबर भी है, इक्वल भी है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमारा हो गया। और यदि हमारा ये रहे, ठीक है ना, बाएं हाथ की ओर मुंह रहे और फिर असाइनमेंट ऑपरेटर रहे, तो ये क्या हो जाएगा, लेस देन और इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने आपको सभी के बारे में बता दिया, कोई दिक्कत नहीं है, सभी कुछ आपको समझ में आ गया है, ठीक है। तो 55 नंबर क्वेश्चन इस प्रकार से हमारा हो गया, ठीक है। कोई भी डाउट हो रहा है ना अभी तो थोड़ा सा वीडियो को पीछे कर लीजिए, क्या दिक्कत है, इनके बारे में तो मैंने तो बता ही दिए हैं, फिर से आप लोग देख लीजिए, कोई प्रॉब्लम है तो, ठीक है। चलिए अब मैं बता रहा हूँ फिफ्टी फाइव, 55 तो क्वेश्चन हो गया। अब हम लोग चलते हैं 56 नंबर क्वेश्चन में, ठीक है। देखिए ये हमारा आ रहा है 56 नंबर क्वेश्चन, ठीक है।
56 नंबर क्वेश्चन ये वाला हमारा है। इसमें क्या कहता है कि in C plus plus programming slash B is used for, आपको बताना है कि स्लैश बी जो है वे किसके लिए यूज होता था, स्लैश बी, ठीक है। यहाँ पर यदि हम लोग ऑप्शन देखें तो हमारा ऑप्शन ए जो है वे क्या है हमारा वर्टिकल टैब, ऑप्शन बी क्या है हमारा बैक स्पेस, और ऑप्शन सी क्या है हमारा लाइन ब्रेक, और ऑप्शन डी क्या है हॉरिजॉन्टल टैब। तो इसमें से एक हमारा करेक्ट ऑप्शन है जो कि आपको बताना है, ठीक है। स्लैश बी जो है वे क्या होगा, वर्टिकल टैब के लिए यूज करते थे, बैक स्पेस के लिए यूज करते थे, लाइन ब्रेक के लिए यूज करते थे, या फिर हॉरिजॉन्टल टैब के लिए यूज करते थे। प्रश्न बहुत ज़्यादा इजी है, आपको बताना है इसका राइट ऑप्शन कौन सा सही होने वाला है, ठीक है। तो चलिए टाइम स्टार्ट नाउ। तो चलिए आपको हम बता दूं इसका राइट ऑप्शन कौन सा सही होगा। तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा बैक स्पेस, ठीक है। तो स्लैश बी जो है वे हम लोग बैक स्पेस के लिए यूज करते थे, यानी कि 56 का हमारा करेक्ट ऑप्शन जो हो गया हो गया, ठीक है। बैक स्पेस के लिए स्लैश बी का यूज किया जाता था। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 57 की ओर आते हैं, ठीक है। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 57 जो क्या कहता है कि in C plus plus programming slash T is used for, ठीक है। आपको बताना है जो स्लैश टी जो है वे हम लोग किस लिए यूज करते थे, ठीक है। तो ए नंबर हमारा क्या है यहाँ पर ऑडिबल बेल है, बी ऑप्शन क्या है हमारा बैक स्पेस है, सी ऑप्शन क्या है हमारा कैरिज रिटर्न है, और सी ऑप्शन हमारा क्या है हॉरिजॉन्टल टैब, ठीक है। तो इसमें से एक हमारा जो करेक्ट है वो आपको बताना है इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, ठीक है। तो आपको इसमें से बताना है कि 57 का कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, 57 का ऑप्शन कौन सा करेक्ट है आपको जल्दी से बताना है कि slash T is use for, ठीक है। तो स्लैश टी किसके लिए यूज होता है, यहाँ पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, option A, option B, option C, option D, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट है। चलिए जल्दी से बताइए इसका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है। तो चलिए आपको हम बता दूं कि जो स्लैश टी जो है वे हमारा हॉरिजॉन्टल टैब के लिए यूज होता है, यानी कि स्लैश टी हमारा क्या हॉरिजॉन्टल टैब। तो इस प्रकार से हमारा क्या हो गया, ये हॉरिजॉन्टल टैब के लिए यूज होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा 57 नंबर क्वेश्चन हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 58 की ओर आते हैं, ठीक है। देखिए ये हमारा क्वेश्चन नंबर 58 है, ठीक है। स्लैश यहाँ पर भी ये वाला क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है इसमें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये हमारा तो 57 का तो हमारा डी करेक्ट हो गया, जो कि हॉरिजॉन्टल टैब स्लैश टी। यहाँ पर क्या बोला गया, in C plus plus programming slash N is use for, ठीक है। आपको बताना है कि स्लैश एन जो है वे किसके लिए यूज होता था। चलिए जल्दी से बताइए 58 नंबर का कौन सा हमारा करेक्ट है, ठीक है। स्लैश एन बोला गया, स्लैश एन, ठीक है ना, ठीक है, स्लैश एन। जल्दी से तो चलिए तो चलिए जल्दी से बताइए आप लोग इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है हमारा। चलिए आपको बता दूं जो स्लैश एन जो है वे हमारा यूज होता था, इसमें सी इसका ऑप्शन करेक्ट होगा, जो कि क्या है न्यू लाइन के लिए हम लोग क्या करते थे स्लैश एन का प्रयोग करते थे ना, न्यू लाइन के लिए क्या करते थे स्लैश एन, ठीक है। तो हमारा ए ऑप्शन था नल, ऑप्शन बी क्या था ऑडिएबल बेल, ऑप्शन सी क्या था न्यू लाइन, और ऑप्शन सी कैरेज रिटर्न, ठीक है। तो इसमें से कौन सा हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन होगा स्लैश एन, तो न्यू लाइन का, ठीक है। तो इस प्रकार से 58 नंबर क्वेश्चन तक हमारा हो गया। अब फिर हम लोग इसके अगले वाले वीडियो जब मैं बनाऊंगा ना तो अगले पार्ट के वीडियो तो वहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूंगा। फिर और मैं बहुत सारे मैं यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि प्रोग्रामिंग में कौन से कौन से क्या क्या कहाँ कहाँ यूज होता था, ठीक है। और इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है, इसलिए आपको मैंने इनके बारे में भी बता दूंगा। उसके बाद और भी अभी ऑब्जेक्टिव कंटिन्यूअस आते रहेंगे, ठीक है, mcq टाइप का क्वेश्चन आते रहेंगे, ठीक है। तो आप लोग तैयारी कीजिए अच्छे तरीके से, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।